सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी बीए के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट हिंदी है उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिंदी के टॉप 50 यानी कि टॉप 50 क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल और मददगार हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा, आपको काफ़ी मदद मिलेगी इस वीडियो पे, ठीक है। बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आप लोगों को हम सारे क्वेश्चन और आंसर उसका दोनों हम प्रोवाइड करेंगे, तो ध्यान से समझेंगे। बस एक रिक्वेस्ट है कि शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा, गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपको काफ़ी मदद मिलेगी इस वीडियो से, ठीक है। टॉप लेवल के क्वेश्चन है। और यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करिए, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, डेली क्लासेज यहाँ पर हम आपको देते हैं तब भी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है टॉप लेवल का है कि तुलसीदास, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव बेस के। लगभग यूनिवर्सिटी में इस बार आ, आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इस बार लिखित परीक्षाएँ कुछ यूनिवर्सिटी में होंगी, कुछ यूनिवर्सिटियों में ऑब्जेक्टिव यानी कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो ये वीडियो बहुविकल्पीय यूनिवर्सिटी वाले छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। लिखा है तुलसीदास कालिकाल का वाल्मीकि किसने कहा, यानी तुलसीदास को कालिकाल का वाल्मीकि किसने कहा। ऑप्शन आपको मिल जाएँगे रहीमदास, कुंभनदास, नाभादास, नंददास। तो जिन छात्रों को राइट आंसर मालूम बेशक कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आप लोग, ठीक है। तुलसीदास को कालिकाल का वाल्मीकि कहा है नाभादास ने, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, याद रखिएगा, ठीक है। आपके एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि रामचरितमानस का प्रथम कांड कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लंका कांड, अरण्य कांड, बाल कांड, उत्तर कांड। तो रामचरितमानस का जो प्रथम कांड है वो है बाल कांड, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। ध्यान रखिएगा, रामचरित का मानस का जो सबसे प्रथम कांड है उसे बाल, ठीक है, बाल कांड कहते हैं। अगला प्रश्न है कि बारहवें रामायण में कुल कितने छंद है? बारहवें रामायण एक जो श्री तुलसीदास जी की ही रचना है या फिर कृति है कह सकते हैं, तो उसमें कुल कितने छंद हैं? ऑप्शन मिल जाएँगे, तीस छंद है, अस्सी छंद है, पचास छंद है, उनसठ छंद है। तो बारहवें रामायण में जो छंदों की जो संख्या है वो है उनसठ, यानी कि फिफ्टी नाइन राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का डी नंबर, याद रखिएगा, ठीक है। फिफ्टी नाइन बारहवें रामायण में छंद की संख्या है। अगला प्रश्न है कि बेनी माधव ने तुलसीदास का जन्म कहाँ माना है? देखो दोस्तों, तुलसीदास जी के जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, अलग-अलग लेखक अलग-अलग का भी अलग-अलग स्थान और अलग-अलग डेट पे मानते हैं। तो बेनी माधव जी के अनुसार तुलसीदास जी का जो जन्म है वो राजापुर बांदा जिले में हुआ था, ये याद रखिएगा, ठीक है। राजापुर बांदा, ठीक है, राजापुर बांदा जिले के, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सिया राम मैं सब जग जानी किस कवि का ध्येय वाक्य है? यानी कि ये जो वाक्य है या सेंटेंस है, ठीक है, ये किस कवि का है या किसने कहा है?
कबीरदास जी ने कहा है, तुलसीदास जी ने, सूरदास, जायसी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिया राम मैं सब जग जानी। ये तुलसीदास जी का ध्येय वाक्य है, याद रखिएगा, टॉप लेवल का question, B number right answer हो जाएगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिएगा, स्किप करेंगे तो आपको ही समस्या होगी, क्योंकि इस वीडियो से आपके कम से कम छः से सात नंबर क्लियर होने वाले हैं। ठीक है, टॉप फिफ्टी क्वेश्चन का मतलब आप लोग समझ सकते हैं। तुलसी को मुगल काल का सबसे महान व्यक्ति किसने कहा? ये टॉप लेवल का क्वेश्चन याद रखिएगा, छः नंबर। ऑप्शन मिल जाएगा मोनियर विलियम ने, स्मिथ ने, ग्रेसन ने, ठीक है, गिलक्राइस्ट ने। तो तुलसी को मुगल काल का सबसे महान व्यक्ति जो कहा है, ठीक है, वो कहा है ग्रेसन ने। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, याद रखिएगा, ग्रेसन ने कहा है तुलसीदास को मुगल का सबसे महान व्यक्ति। ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि रामचरितमानस की भाषा कौन सी है? टॉप लेवल और जनरली क्वेश्चन वैसे आप लोगों को जानना भी चाहिए इसके बारे में, ठीक है। रामचरितमानस की जो भाषा है, ऑप्शन दे देंगे अवधि में है, ब्रज में है, संस्कृत में है, तमिल में है। तो बहुत सारे छात्र दो में कंफ्यूज हुए, हालांकि ये इसमें तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे, या आप लोग समझ जाएंगे, हो सकता है इसमें ना हो, इस दोनों में कंफ्यूज हो सकते हैं या संस्कृत को भी लेकर। तो मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ कि रामचरितमानस की जो भाषा है, ठीक है, वो अवधि में है, ठीक है, अवधि याद रखिएगा, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में तुलसीदास के मित्र कौन थे? बीरबल, कबीर, रहीम, अकबर। ठीक है, तो निम्न में से जो तुलसीदास जी के मित्र थे, ठीक है, दोस्त थे, वो थे रहीम दास जी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। दोस्तों कुछ वर्ड टाइप करने में या फिर बोलने में मिस हो जाएं, गलत हो जाएं तो आप लोग उसे माफ़ करिएगा, क्योंकि जल्दी में या फिर कुछ बोलने में हो सकता है या टाइप करने में, लिखने में क्वेश्चन गलत हो सकता है, तो आप लोग उसे समझ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने तुलसी का जन्म कहाँ माना? अभी आपने ऊपर क्वेश्चन पढ़ा था, ठीक है, ठीक है, तो वहाँ पर आप लोगों को क्वेश्चन दूसरा मिला था, अब यहाँ पर क्वेश्चन आप लोगों को दूसरा मिल रहा है। हालांकि हम दोबारा फिर से देख ले रहे हैं, आप लोगों को शायद वहाँ पर बताया गया था कि बेनी माधव, ठीक है, देख ले रहे हैं, ठीक है, फिर से देख ले रहे हैं क्वेश्चन वो वाला, बेनी माधव, हाँ, बेनी माधव माधव जी के अनुसार जो श्री तुलसीदास जी का जो जन्म है वो राजापुर, ठीक है, राजापुर के बांदा जिला में हुआ था। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन दूसरा बन रहा है कि, ठीक है, कि श्री हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार तुलसीदास जी तुलसीदास जी का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन दे दिए गए हैं मिथिला, ठीक है, नैमिषारण्य, ठीक है, और सूकर खेत एटा और डी नंबर अवध। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार तुलसीदास का जन्म जो है वो शुकर एटा, सूकर खेत एटा में हुआ था, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुलसीदास की भक्ति भावना कैसी थी? भक्ति भाव थे, साख्य भाव थे, दास्य भाव थे, मधुर भाव थे। तुलसीदास जी की जो भक्ति भावना थी, ठीक है, याद रखिएगा, वो दास्य भाव थी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सी नंबर। तुलसीदास जी की जो भक्ति भावना थी वो दास्य भाव थी। ओके, अगला प्रश्न है कि तुलसीदास को हिंदी का जातीय कवि किसने कहा है? अमृतलाल नागर ने, नामवर सिंह ने, रामविलास शर्मा ने, कबीर जी ने। तो तुलसीदास जी को हिंदी का जो जातीय कवि है, ठीक है, जो जातीय कवि है वो श्री रामविलास वर्मा जी ने कहा है। याद रखिएगा, most important question, C number right answer हो जाएगा क्वेश्चन का। ओके, अगला प्रश्न है कि तुलसी के रामचरित मानस में वक्ता के रूप में कितने घाट हैं? पाँच, सात, दो, चार। तो इन ऑप्शनों में से जो क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा, तुलसीदास के रामचरित मानस में वक्ता के रूप में जो घाटों की संख्या है वो है चार। याद रखिएगा चार, डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि दोहावली की रचना कब हुई है? 1707 में हुई है, 1250 में हुई है, या 1630 में हुई है, या 1626 में हुई है? तो दोहावली की जो रचना है वो सन सोलह में हुई है, इसलिए क्वेश्चन का जो सॉरी इसमें टाइप करने में थोड़ा मिस हो गया शायद, मुझे लग रहा है। ठीक है, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसमें थोड़ा टाइप करने में मिस हो गया है। ठीक है, फिलहाल जिन छात्रों का राइट आंसर मालूम है वो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ठीक है, ठीक है, हम वेट करेंगे आप लोगों का। ओके, फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा मैं आप लोगों को बता ही दे रहा हूँ, वो हो जाएगा डी नंबर 1626। फिलहाल इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन हो रही मेरे को भी कि 1630 होगा या फिर 1626 होगा या फिर सोलह सौ उनतीस होगा, क्योंकि इंटरनेट पे आप सर्च करते हैं तो बहुत सारे मिलते हैं। तो फिलहाल इसका जो आंसर है मैं आप लोगों को सटीक जो ज़्यादा लोगों ने मतलब कि डिक्लेयर किया है या फिर माना है वो हम आप लोगों को बता देंगे। तीन में कन्फ्यूजन है, 1630 होगा या 1626 होगा या सोलह सौ उनतीस होगा। ठीक है, फिलहाल इसका आंसर हम आप लोगों को बता देंगे। ठीक है, कमेंट सेक्शन में, तो आप लोग समझ जाइएगा। ठीक है, इन्हीं में से हो सकता है एक, जैसे कि इनके जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं श्री तुलसीदास जी के, और जन्म के स्थान के भी बहुत सारे मतभेद, जैसे आपने पढ़ा हजारी प्रसाद जी के अनुसार इनका जो है एटा में हुआ था, और बेनी माधव जी के अनुसार इनका जो जन्म है वो बांदा में हुआ था। इसी तरह इसमें भी कन्फ्यूजन है थोड़ी, तो मैं आपको बता दूंगा। अगला प्रश्न है कि जानकी मंगल क्या है? मुक्तक, रूप काव्य है, प्रबंध काव्य है, गीत काव्य है। ठीक है, तो जो जानकी मंगल है, ठीक है, जानकी मंगल है वो है एक प्रकार का, ठीक है, याद रखिएगा, प्रबंध काव्य है। सी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जानकी मंगल प्रबंध काव्य है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि विनय पत्रिका की रचना कब हुई है? तो ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं सन 1630 में, सन 1900 में, सन 1702 में और 1631 में। तो जो विनय पत्रिका है उसकी जो रचना है, ठीक है, याद रखिएगा, जो विनय पत्रिका रचना है उसका जो रचना वर्ष है वो है 1631 में। ठीक है, राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि रामचरित मानस की रचना कितने समय में हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का आप लोगों को इसके आंसर मालूम ही होगा। फिलहाल कमेंट सेक्शन में आप लोग भर दीजिए क्या राइट आंसर हो जाएगा, बताइए कमेंट में जरूर आप लोग, ठीक है। रामचरित मानस जी जो है उसकी जो रचना है वो कितने समय में हुई थी? क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो मैं आपको बता दूँ, डी हो जाएगा। दो वर्ष सात माह छब्बीस दिन में रामचरित मानस की रचना हुई थी श्री तुलसीदास जी के द्वारा, इन्होंने ही किया है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास की अंतिम रचना कौन सी है? पार्वती मंगल है, जानकी मंगल है, विनय पत्रिका है, कवितावली है, पार्वती मंगल है। तो तुलसीदास जी की जो सबसे अंतिम रचना है, याद रखिएगा, क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विनय पत्रिका। तुलसीदास जी की जो अंतिम रचना है इनमें से वो विनय पत्रिका है, ठीक है, सी नंबर राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि जानकी मंगल की रचना कब हुई है? ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं सत्रह सौ, सत्रह सौ इकहत्तर के बीच में, अट्ठारह सौ के बीच में, सोलह सौ उनतीस से तीस के बीच में और बारह सौ के बीच में। तो जानकी मंगल की जो रचना है वो सोलह सौ उनतीस और तीस के बीच में हुई थी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, याद रखिएगा। जानकी मंगल की जो रचना है वो सोलह सौ उनतीस और तीस के बीच में हुई थी, ओके। अगला प्रश्न है कि विनय पत्रिका किसकी कृति है? रहीम दास जी की, तुलसीदास जी की, कृष्णदास जी की, नरोत्तम दास की। तो विनय पत्रिका जो है वो श्री तुलसीदास जी की रचना है या कृति है, तो इसलिए राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि वैराग्य संदीपनी किस भाषा में लिखी गई है? छत्तीसगढ़ी में, ब्रज भाषा में, अवधी भाषा में, कन्नड़ में, या फिर छत्तीसगढ़ी, ब्रज भाषा, अवधी, कन्नड़। इसमें से राइट आंसर जो हो जाएगा वैराग्य संदीपनी जो श्री तुलसीदास की एक ही कृति या रचना है, ये जो लिखी गई थी, ठीक है, वो ब्रज भाषा में है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर, याद रखिएगा बी नंबर, ओके। अगला प्रश्न है कि कवितावली में कितने कांड हैं? ठीक है, आठ, पंद्रह, पाँच, सात। तो कवितावली जो कि श्री तुलसीदास जी द्वारा ही रचित एक कृति है या फिर रचना है, तो इसमें जो संख्या है, ठीक है, वो सात। कवितावली में कांडों की जो संख्या है वो है सात, याद रखिएगा। डी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे हम, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे कि गीतावली किसकी कृति है? सिर्फ इस क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा तुलसीदास। गीतावली भी श्री तुलसीदास जी की ही रचना या कृति है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि विनय पत्रिका किस भाषा में रचित है? श्री तुलसीदास द्वारा रचित विनय पत्रिका जो है, ठीक है, याद रखिएगा, वो ब्रज भाषा में है, ठीक है। विनय पत्रिका किस भाषा में है? वो है ब्रज भाषा में, याद रखिएगा।
दोस्तों माफ़ करिएगा, आगे की क्लास कंटिन्यू नहीं कर सकता कुछ इमरजेंसी वर्क की वजह से, तो आप लोग इतने क्वेश्चन पढ़िए, आगे के क्वेश्चन जो है वो अगले दिन हम क्वेश्चन आंसर आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। तब तक आप लोग इसी क्वेश्चन में पढ़ लीजिएगा, ठीक है।